इंद्रियाणि पराण्याहु इंद्रियेभ्यः परं मनः मनतस्तु परा बुद्धिः यो बुद्धे परतस्तु सः। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने सोमवार के कार्यक्रम में। संतान को लेकर के हमें कब बहुत ज़्यादा विचार कर लेनी चाहिए कि उसकी सुरक्षा का विशेष ख्याल हमें कब रखना चाहिए, कब हमें इस बात का एहसास रख लेना चाहिए, किस परिस्थिति में कौन सी परिस्थिति अगर जातक की kundli में बन रही हो, जैसे आपके बेटे की kundli में अगर बन रही हो या फिर आपकी kundli में अगर वैसी बात उपस्थित हो, तो निसंदेह हमें अपने बच्चों का, हमें अपने संततियों का विशेष ख्याल रखना चाहिए। आज का कार्यक्रम आपको सुरक्षा के दृष्टिकोण से मैंने बनाने का प्रयास किया है। आइए कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए श्लोक का अर्थ भी बताने वाला हूं, कहीं जाना नहीं है, बिल्कुल बन के रहिएगा। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। आइए अब आपको सीधे विषय पे लेके आता हूं। कौन कौन सी स्थिति बने तब हमें अपनी संतति का विशेष ख्याल रखने की आवश्यकता हो जाती है। उसमें से सबसे पहली बात हो, आपकी kundli में संतति के karak देवगुरु बृहस्पति होते हैं। अगर उनकी स्थिति कहीं भी kundli में, ध्यान से समझिएगा, अगर kundli में कहीं से भी बृहस्पति की स्थिति दो ग्रहों के साथ हो, या तो मंगल के साथ हो या फिर राहु के साथ हो, तो हमें अपने बच्चों का विशेष ख्याल रखने की आवश्यकता होती है। यह पहली बात है। यहां देखिए, मैंने गुरु को मंगल के साथ बिठाया है। यह स्थिति अगर छठे, आठवें, बारहवें और तीसरे भाव में बन रही हो तो और भी ज्यादा खतरनाक होती है। हमें अपने बच्चों का विशेष ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि जब वो जाते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मैं ये बोल रहा हूं, मेरा मेरे रोए जो हैं वो खड़े हो रहे हैं एक एक, क्योंकि मेरी एक बात हुई थी किसी से, वो उत्तर प्रदेश के थे, स्विमिंग पूल में जाकर के उनका बच्चा गायब हो गया था। हम्म। और बड़ा होकर के वो 20-22 साल का था, और उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने दरअसल मुझसे यही बात कही थी कि मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूं कि आखिर उसकी kundli में ऐसे कौन से योग थे जो उसे इस अवस्था में मृत्यु को गति देते हैं, ऐसे कौन से ग्रह उसकी kundli में उपस्थित है। वही विचार दिमाग में आ गई। अभी कुछ दिन पहले मेरी और किसी से बात हो रही थी, अग्रवाल हैं कोई लखनऊ की, उनसे मेरी बात हुई, उनके 8 साल के बेटे का रोड accident में मृत्यु हो जाना। अभी कुछ दिन पहले भी मेरी एक किसी से बात हो रही तो उसमें भी यही इसी तरीके की कोई घटना थी। इस वजह से मैंने ये बात कही कि हमें इस बात को सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से ध्यान में रख लेना चाहिए। अगर गुरु कहीं भी विशेषतया मंगल और राहु के साथ होते हैं तो हमें इस बात का ख्याल रख लेना चाहिए।
ये पहली बात। दूसरी बात, अगर आपकी kundli में लग्नेश निर्बल हो, मतलब लग्न के अधिपति अस्त नीच के या कमजोर होते हों, या लग्न के अधिपति राहु, शनि, मंगल के साथ बैठे हों, तो हमें अपने बच्चों का विशेष ख्याल रखना चाहिए। अब यह ख्याल कैसा हो सकता है? हमें बार-बार उसे पूछ लेना चाहिए, कहां हो, क्या कर रहे हो, किसके साथ हो, कहां जा रहे हो, इस बात का ख्याल रखना चाहिए। यह दूसरी बात है। तीसरी बात, जन्म kundli में अगर पंचम भाव के अधिपति जो भी आपकी kundli में बनते हो, ध्यान दीजिएगा बड़ी गंभीरता से, जन्म kundli के पंचम भाव के अधिपति जो बनते हो, यहां पे जो अंक लिखा हो, अगर वो नवमांश kundli में, अब यहां पे आपको नवमांश देखने की आवश्यकता होगी, अगर वो नवमांश kundli में मंगल की राशि में या फिर बुध की राशि में बैठे हों, जैसे मान लीजिए यहां पे शुक्र की राशि बनी है, तो अब आपको नवमांश kundli में यह देखने की आवश्यकता है कि वो शुक्र क्या मेष में रब बैठे हैं, वृश्चिक में बैठे हैं, मिथुन के बैठे हैं या कन्या के बैठे हैं। अगर इन चार राशियों में आपकी kundli के पंचमेश बैठे हैं और लग्न kundli में वो छठे, आठवें, बारहवें बैठे हों, शनि, मंगल, राहु, केतु के साथ उनके संबंध बन रहे हों, तो निसंदेह ख्याल कर लेना, हां पक्की बात है। यह तीसरी बात थी। चौथी बात, अगर आपकी kundli में कहीं से भी पंचम भाव के अधिपति राहु के साथ हों, या पंचम भाव में राहु खुद बैठे हों, या पंचमेश राहु के साथ पंचम भाव में ही हों, तो अपनी संतति का विशेष ख्याल रखना चाहिए। हां पक्की बात है। और जरूर ही हमें उसके प्रत्येक प्रकार से सुरक्षात्मक दृष्टि से अपने आप को आगे रखना चाहिए। यह विषय बड़ा गंभीर है और इसको व्यावसायिक रूप से मैं नहीं बना रहा, दिल से बना रहा हूं, महसूस करते हुए बना रहा हूं। हम्म, गंभीरता से विचार कर लीजिए। ये बात अगर हो तो निसंदेह आपको अपने बच्चों को यात्रा पे जाने से पहले, स्कूल में जाने से पहले, बच्चों को छोड़ने से पहले उनके मित्रों का ख्याल करिए, वो किसके साथ जा रहा है, वो किसके साथ बैठ रहा है, वो किसके साथ वक्त बिता रहा है, वो कहां जा रहा है, गाड़ी चला रहा है तो कौन उसके ड्राइविंग सीट पे कौन बैठा है उसकी गाड़ी के, ये सब सारी बातें ये चौथे सूत्र के रूप में मैंने आपको बात बताई। उसके बाद जन्म kundli के लग्न में ही गुरु मंगल राहु का योग बनता हो, लग्न में गुरु मंगल राहु का योग हो, जन्म kundli के सातवें भाव में गुरु मंगल राहु शनि और कहीं से भी आठवें या बारहवें भाव के अधिपति के साथ उनकी युति होती है। जैसे अगर मान लीजिए यहां पे गुरु बैठे हों, मंगल बैठे हों, राहु बैठे हों और आठवें भाव के अधिपति शनि भी बैठ गए, या यही स्थिति पंचम भाव में गुरु बैठे हों, मंगल बैठे हों, राहु बैठे हों और अष्टमे से या बारहवें भाव का कोई एक अधिपति भी वहीं बैठ जाए, तो ये बात बड़ी खतरनाक होती है संततियों के सुरक्षा के दृष्टिकोण से। और ये अगर स्थिति बन रही हो तो निसंदेह हमें थोड़ा ध्यान देना होगा, क्योंकि कई बार परिस्थिति बिगड़ रही होती है और हम उसे संभाल नहीं पाते। हम्म, ये कार्यक्रम बड़ा अजीब था, पर सोचा बता दूं। अब आइए कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता जी के तीसरे अध्याय के बयालीसवें श्लोक में भगवान ने बात कही है। क्या कही है? इधर आइए। ये जो आपका रथ है, ये जिस पे आप सवार होकर के अपने जीवन की यात्रा कर रहे हो, अगर इसको मन से बांधा नहीं ना, तो आपको गलत रास्ते पे ले जाने के लिए हमेशा उतारू होते हैं। इसको बांधना ही पड़ता है और इसको संयमित करके ही चलना पड़ता है। जीवन यही कहता है, इसको सीख लीजिए और समझ लीजिए कि जो चीज आपको पसंद आ रही है, जो आपके जिह्वा को अच्छी लगे, जो आपके मन को अच्छी लगे, जो आपके देखने की शक्ति को परेशान करती है कि नहीं मुझे जो अच्छा लगेगा मैं वही देखूंगा, जिसमें भगवत भक्ति का मार्ग ना दिखता हो और सिर्फ क्षणिक सुख दिखता हो, इसलिए पहले उस पे अपने आप को मौन बना लो। नहीं, मुझे ये नहीं करना है, ये रास्ता मुझे ईश्वर की भक्ति की तरफ और ईश्वर की शरणागति की तरफ नहीं ले जा रही है, इससे ईश्वर का कोई वास्ता नहीं है। तो इसको समझ लो। जो भी कर रहे हैं उसमें इस बात को देख लीजिए कि क्या जो कर्म आपके द्वारा किए जा रहे हैं, क्या वो ईश्वर के और ईश्वर के बताए गए मार्ग पे जा रहे हैं? अगर नहीं जा रहे तो फिर लौट आओ, जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए श्लोक का यह अर्थ था। अब कल आपके सामने एक बार फिर से उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।